Welcome to the channel dear students. आज हम डिस्कस करने वाले हैं class 10 की बुक First Flight का जो सेवेंथ यूनिट है glimpses of India, उसका first part a baker from Goa. और ये आपका वीडियो डिटेल सीरीज़ के थ्रू है, तो पूरा चैप्टर आपका लाइन टू लाइन एक्सप्लेन करूँगी मैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं a baker from Goa. Well now start. सबसे पहले हम देखेंगे जो इसका फर्स्ट पार्ट है a baker from Goa, उसके बाद कुर्ग देखेंगे और सबसे लास्ट में टी फ्रॉम आसाम। तो चलो स्टार्ट करते हैं first part. Our elders are heard are often heard reminiscing nostalgically about those good old Portuguese days. हमारे जो बड़े हैं, जो पूर्वज हैं, वो अक्सर अपने जो उनके पुराने दिन हैं, पोर्तुगीज़ डेज हैं, पुराने अच्छे दिन हैं, उन्हें वो याद करते हैं। The Portuguese and their famous loaves of bread, करें वो पुर्तगाली लोग, पुर्तगाली दिन, और तो और उनके जो ये ब्रेड के टुकड़े थे, लोव्स मतलब होते हैं पीसेस, करें वो उनको बहुत याद करते हैं ब्रेड के पीसेस को। Those eaters of loaves might have vanished, वो कह रहे हैं कि भले ही वो ब्रेड के पीसेस खाने वाले लोग गायब हो गए हों, वैनिश्ड मतलब अब ना हो, but the makers are still there, लेकिन जो वो लोव्स बनाने वाले लोग थे वो अभी भी वहाँ हैं। We still have amongst us mixers, the moulders and those who bake the loaves. हमारे बीच में अभी भी आप देखेंगे मिक्सर्स हैं, मोल्डर्स जो सांचे में ढालते हैं, और वो लोग जो उन्हें पकाते हैं, वो सब लोग हैं। Those old age, those age old time tested furnaces still exist. कह रहे हैं वो इतने सालों पुरानी जो फर्नेसेस होती थी, यानी कि जो भट्टियाँ जिसमें ये पकाई जाती थी, कह रहे वो भी अभी भी उनका वजूद है, एग्जिस्ट करती हैं। The fire in the furnaces has not yet been extinguished. कह रहे उस वक्त जो फायर जली थी उन फर्नेसेस में वो अभी तक नहीं बुझी है। तो इसका मतलब क्या है, रियलिटी नहीं बता रहे हैं आग के ना बुझने की, वो ये बता रहे हैं कि जैसे जितने प्यार से और जितने चाहत के साथ में उस समय लोव्स खाई जाती थी, या उस तरह जो उस टाइम पर फर्नेसेस का यूज़ होता था, कह रहे वो फर्नेसेस अभी भी, यानी कि ब्रेड का प्रचलन अभी भी वैसा ही है। The fire in the furnaces has not been extinguished. The thud and the jingle of The traditional bakers bamboo heralding his arrival in the morning. कह रहे हैं जो बैम्बू की जो आवाज़ होती थी जिंगल की, यानी जिंग जिंग करने की, वो अभी भी हमें उनके आने की दस्तक बताती है। हेराल्डिंग का मतलब होता है अनाउंस करना। वो हमें भी अभी बताते हैं, जो बैम्बू की आवाज़ है उससे हम अभी भी वहाँ जान जाते हैं कि देखो अब जो ब्रेड बेचने वाले हैं या बेकर्स हैं वो अभी भी यहाँ पर आ रहे हैं बेचने। तो उनकी जो बैम्बू की आवाज़ थी उससे पहचान जाते थे। Can still be heard in some places. और उन बैम्बू की आवाज़ कह रहे हैं गोवा में अभी भी, गोवा में क्या है और भी कई जगहों में अभी भी सुनने को मिल जाती है। Maybe the father is not alive. कह रहे हैं अगर हम एक बात में कहें तो ये कह सकते हैं भले ही पिता जिंदा ना हो, the son still carries on the family profession. लेकिन जो उनके बच्चे हैं, जो उनके अग्रज हैं, वो अपने फैमिली प्रोफेशन को, यानी कि जो उनके पूर्वज काम करते थे, उन्होंने उसको आगे बढ़ाया है। These bakers are even today known as pedlar in Goa. आजकल के दिनों में उन बेकर्स को पैडलर के नाम से गोवा में जानते हैं। During our childhood in Goa the baker used to be our friend. अब जो राइटर हैं वो बता रहे हैं, जो रॉड्रिक्स हैं, कह रहे हैं कि हमारे टाइम पे की बात है, जब हमारा बचपन था तो कह रहे बेकर हमारे फ्रेंड हुआ करते थे, कंपेनियन हुआ करते थे और गाइड भी होते थे। He used to come at least twice a day, कम से कम एक दिन में दो बार तो आते ही थे। Once when they when he set out in the morning on his selling round. पहली बात तो जब पहली बार जब वो बेचने के लिए निकलता था तो पहला राउंड तो वो हुआ। And then again when he return after emptying his huge basket. और सेकंड टाइम पे जब वो अपनी इतनी बड़ी बास्केट, जो कि बास्केट से ब्रेड से भरी होती थी, उसको खाली करके लौटता था, तो दो टर्न हो गए उसके। The jingling thud of his bamboo woke us up from sleep. उसके जिंगलिंग की जो आवाज़ थी बैम्बू की पटकने की ज़मीन में, तो कह रहे उसकी आवाज़ से हम लोग जग जाते थे। And we ran to meet and greet him. और उससे मिलने के लिए और उसे ग्रीट करने के लिए हम दौड़ लगा लेते थे, उसके पास पहुंचते थे। वाई वाज इट सो? कह रहे हमारा इतनी जल्दी पहुंचना उसकी आवाज़ को सुन करके ऐसा क्यों था, क्या वजह थी? Was it for the love of the loaf? क्या इसलिए कि हमें ब्रेड बहुत अच्छी लगती थी? नॉट एट ऑल, बस इतना ही नहीं। The loaves were brought by some Pasquin और बास्टिन। कह रहे हैं कि भाई जो ब्रेड लोव्स होती थी वो हमें नहीं दी जाती थी, पास्किन और बास्किन का मतलब जो वहाँ पर काम करने वाले होते थे उनको दी जाती थी। The maid servant of the house, ये कौन होती थी? घर की जो मेड सर्वेंट्स होते थे उनको दिया जाता था। What we longed for were those bread bangles. अच्छा, हम जिस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इच्छुक, लॉन्स का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग डिज़ायर, तो कह रहे जो सबसे ज़्यादा हमारी स्ट्रॉन्ग डिज़ायर थी वो ब्रेड बैंगल्स के लिए थी, क्योंकि ब्रेड लव्स तो बच्चों को दी थी नहीं, दी नहीं जाती थी, वो तो दी जाती थी पास्किन और बास्टिन को। तो अब बचे कि हम फिर किस चीज़ के लिए उसके पीछे भागते थे, वो थे bread bangles, which we choose chose carefully, जिसे हम बड़े ही केयरफुली तरीके से चूज़ करते थे कि हम कौन सी लेंगे। Sometime it was sweet bread of special make, कभी कभी तो ये मीठी ब्रेड होती थी, स्पेशल तरीके से बनाई जाती थी। The baker made his musical entry on the scene with the zang zang sound of his specially made bamboo staff. जो बेकर होता था वो ज़्यादातर जब अपने एंट्री करता था एक म्यूजिकल साउंड के साथ में करता था, और वो आवाज़ थी झंग झंग की आवाज़, जो कि एक स्पेशल बम्बू स्टफ होता था, स्टैंड टाइप का होता था, वर्टिकली वो लोग रख देते थे और उसके ऊपर अपनी बास्केट रख देते थे, उसकी आवाज़ होती थी। One hand supported the basket on his head. पहली बात उनका एक हाथ ऊपर जो उनके सिर पे बास्केट रखी होती थी उसको साधने के लिए, और दूसरा जो हाथ था उसका उस बैम्बू स्टफ को वो लोग बैंग करके रखते थे, पकड़ करके, ताकि ग्राउंड में उसे बार बार पटकने के लिए मिल जाए। He would greet the lady of the house, जो घर की जो हाउस होती, हाउस की जो लेडी होती थी या मालकिन होती थी, उनको वो ग्रीट करता था गुड मॉर्निंग कह करके। And then place his basket on the vertical bamboo, और वो जो बम्बू स्टफ होता था उसके ऊपर वो अपने बास्केट को रख देता था। We kids would be pushed aside with a mild rebuke and the loaves would be delivered to the servant. हम बच्चों को बड़े ही प्यार से किनारे हटा दिया जाता था कि तुम्हारे लिए नहीं, तुम हटो, और उसके बाद में जो घर के सर्वेंट होते थे उन्हें ब्रेड लोव्स दे दिए जाते थे। But we would not give up, हमें भले ही किनारे कर दिया जाता लेकिन हम लोग हार नहीं मानते थे इससे। We would climb a bench और the parapet and peep into the basket. हम क्या करते थे, जैसे आसपास में बेंच होती थी उसके ऊपर चढ़ जाते थे, या फिर घरों में ज़्यादातर जो छज्जा बाहर की ओर निकली होती थी उसमें चढ़ करके हम बास्केट में झाँक के देखते थे, समहाउ किसी भी तरीके से। I can still recall the typical fragrance of those loaves. कह रहे मैं अभी भी उन चीज़ों की जो स्मेल थी उन लोव्स की, मैं वो फ्रेगरेंस अभी भी फील कर सकता हूँ। लोव्स फॉर द एल्डर्स, जो लोव्स होते थे वो बड़े लोगों के लिए, and the bangles for the children, और जो ब्रेड बैंगल्स होती थी वो बच्चों के लिए। Then we did not even care to brush our teeth और वॉश आवर माउथ प्रॉपरली. करें उस टाइम पर तो हमें अपने दांतों में ब्रश करने के लिए और मुंह धुलने का तो हम लोग बिल्कुल केयर ही नहीं करते थे, उससे कोई मतलब ही नहीं रहता था। Who would take the trouble of plucking the mango leaf, कह रहे कि मैंगो लीफ को तोड़ने का कौन इतना जहमत उठाएगा, यानी कि उस टाइम पर मैंगो लीफ से हम लोग ब्रश कर सकते थे। For the toothbrush, toothbrush करने के लिए उनको कौन तोड़े। And why was it necessary at all, और इन सब चीज़ों की क्यों ज़रूरत है। The tiger never brushed his teeth, tiger कभी भी अपने टीथ्स को या टीथ को ब्रश नहीं करता है।
Hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. कह रहे कि जो गर्म चाय होगी वो ऑलरेडी ही हमारे मुंह को साफ कर देगी जब हम उसे पिएंगे। Marriage gifts are meaningless without the sweet bread known as bol. कह रहे उस टाइम पर अगर शादियों में जो गिफ्ट दिए जाते थे कहे तो वो बेकार माने जाते थे। अगर उन गिफ्ट्स के साथ में अगर एक स्पेशल तरीके की ब्रेड होती थी उसे कहते थे बोल, अगर वो ना दी जाए। Just as a party or a feast loses its charm without bread. कह रहे और तो और कोई भी पार्टी हो, कोई भी फीस्ट यानी कोई भी भोज हो, बिना ब्रेड के तो सब सब फीका था। Not enough can be said, करें इतना भी कहना पर्याप्त नहीं होगा, to show how important a baker can be for village. तो आप समझ सकते हैं कि एक बेकर किसी गांव के लिए, किसी जगह के लिए इतना इम्पोर्टेंट क्यों था। Because in every party, in every occasion, bread हर चीज़ का हिस्सा थी। The lady of the house must prepare sandwiches on the occasion of her daughter's engagement. और तो और जो घर की लेडीज़ होती थी वो अपनी बच्ची की एंगेजमेंट में सैंडविचेस भी तैयार करती थी ब्रेड से। Cakes and bolinhas are a must for Christmas as well as other festivals. Bolinhas और केक्स भी एक तरीके की स्वीट ब्रेड होती थी, इनके बिना तो कोई भी त्यौहार हो, क्रिसमस हो, सब फीके थे। Thus the presence of the bakers furnaces in the village is absolutely essential. इस हिसाब से देखा जाए तो बेकर के फर्नेसेस का एक विलेज में होना बिल्कुल इसेंशियल था, बहुत इंपॉर्टेंट था। The baker or bread seller of those days had a peculiar dress known as the kabai. खैर उस टाइम पर जो बेकर्स होते थे या जो बेचने वाले होते थे, इन लोगों के पास एक पिकुलियर ड्रेस होती थी, उसे कहते थे कबाई। It was a single piece long frock, एक लंबी सी फ्रॉक होती थी और जो कि रीचिंग डाउन द नीज, यानी कि घुटनों के थोड़ा ही नीचे तक ये जाती थी। इन आवर चाइल्डहुड, अच्छा हमारे बचपन के टाइम पर, we saw bakers wearing a shirt and trousers. हम लोग देखते थे, जो राइटर हैं उनके बचपन की बात है कि जो बेकर्स होते थे वो शर्ट और ट्राउजर्स पहनते थे, which were shorter and full length. जो ट्राउजर्स होते थे वो फुल लेंथ के नहीं होते थे, उनसे छोटे, and no and longer than half pants, और हाफ पैंट से लंबे होते थे। ये उनके ट्राउज़र का पैटर्न होता था। Even today anyone who wears a half pant which reaches just below the knees invites the comment that he is dressed like a pedlar. इन दिनों भी अगर मान लो कोई भी इस तरीके का पैंट पहना होता है तो हम लोग यही कह देते हैं कि देखो he is looking like a pedlar. The baker usually collected his bills at the end of the month. जो उस समय बेकर्स होते थे वो ज़्यादातर अपना पैसे का हिसाब महीने के लास्ट में करते थे। Monthly accounts used to be recorded on some wall in pencil. करे पेंसिल से दीवारों में भी हिसाब बना दिया जाता था।
Baking was indeed a profitable profession in old days. करें पुराने दिनों में बेकिंग एक बढ़िया प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था, काफ़ी पैसे कमाई होती थी। The baker and his family never starved. Baker हो या उसकी फैमिली हो, कभी भी भूखे नहीं रहते थे। He, his family and his servants always looked happy and prosperous. वो, उसकी फैमिली और उसके नौकर हमेशा खुश और प्रॉस्परस दिखते थे। Their plump physique was an open an open testimony to this. उनका जो बढ़िया मोटा ताज़ा जो उनका फिजिक था, जो उनका शरीर था, वो हमेशा इसी चीज़ को इसी चीज़ को दर्शाता था कि वो लोग हमेशा खुश रहते हैं और उन्हें खाने पीने की कमी नहीं है। Even today any person with a jackfruit like physical appearance, अगर मान लो इस टाइम पे भी अगर जैक फ्रूट जैसा कोई फिजिकल अपीयरेंस वाला होता है तो is easily compare to a baker, उसको बड़े ही नॉर्मल तरीके से हम लोग कंपेयर कर देते हैं एक बेकर से। So now this part is completed here. जो हमारा फर्स्ट पार्ट था glimpses of India का, वो यहीं कंप्लीट होता है। जो सेकंड पार्ट है आपका कुर्ग, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। So thank you so much for watching.